नमस्कार दोस्तों, ऑल एग्जाम गाइड गुरु के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में कंप्यूटर के 30 क्वेश्चन का रैंडमली टेस्ट पेपर सेट किया गया है। 2020 में होने वाले एसएससी और रेलवे के एग्जाम में कंप्यूटर के कम से कम 4 से 5 क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। और भी अन्य एग्जाम्स में कंप्यूटर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे पटवारी, पुलिस वगैरह के एग्जाम जो होते हैं। वीडियो में सिलेक्टेड लास्ट ईयर कंप्यूटर्स के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके नोट्स से निकालकर क्वेश्चंस को सेट किया गया है। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन आपके लिए आने की फुल संभावना है, तो वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा। स्क्रीन पर आप टाइमर देख रहे हैं, हर क्वेश्चन को रीड करने के बाद आपको आंसर देने के लिए 5 सेकंड का समय मिलेगा। इससे आपको आपकी एबिलिटी का भी पता चलेगा, प्लस आप कितना अटेम्प्ट करते हैं इसका भी आपको क्लियर हो जाएगा अंदाज। तो वीडियो को अंत तक देखकर देखिए क्वेश्चन कि आपसे कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट हो पा रहे हैं और आपका 30 में से क्या स्कोर आ रहा है। क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा और वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। डैश कंप्लीट यूआरएल का पहला भाग है जो वेब संसाधनों को एक्सेस करने के काम आता है। राइट आंसर क्या है बताइए। टाइम अप। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो प्रोटोकॉल कंप्लीट यूआरएल का पहला भाग है जो वेब संसाधनों को एक्सेस करने के काम आता है। ऑप्शन नंबर प्रोटोकॉल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कंप्यूटर के जनक एवं पिता कौन कहे जाते हैं? टाइम अप। चलिए देखते हैं। तो चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पितामह या जनक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। टाइम अप। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1024 किलोबाइट। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एक मेगाबाइट में 1024 किलोबाइट होते हैं। हर क्वेश्चन को रीड करने के बाद टाइमर सेट होगा, ठीक है। एक गीगाबाइट में कितने बाइट होते हैं बताइए। टाइम अप। चलिए देखते हैं। 1024 मेगाबाइट होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं बताइए। टाइम अप। चलिए देखते हैं। एक किलोबाइट में 1024 बाइट होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज है ये, किलोबाइट, मेगाबाइट और गीगाबाइट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। एक गीगाबाइट किसके बराबर है बताइए।
चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो 1000 मेगाबाइट के बराबर है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अप्रॉक्स वैल्यू जो है आपकी 1024 के आसपास की 1000 मेगाबाइट है, तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंट्रोल, शिफ्ट और अल्ट को कौन सी कुंजी कहते हैं? टाइम अप। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ये सभी मॉडिफायर कीज कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कंट्रोल, शिफ्ट, अल्ट ये सभी मॉडिफायर कीज कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो central processing unit, option number C इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सीपीयू का पूरा नाम है option number C. Next question पर चलते हैं। यूनिवैक किसका उदाहरण है? टाइम अप। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यूनिवैक प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर्स का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। टीसीपी स्लैश आईपी में पोर्ट एड्रेस डैश बिट्स का होता है। टाइम अप। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 16 कैरेक्टर का होता है। Option number C, option number A इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। 16 बिट का होता है। आईपी पोर्ट में एड्रेस जो है 16 बिट का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एमएस वर्ड में कैलकुलेट यूजिंग फॉर्मूला का प्रयोग करने के लिए संभव विकल्प क्या है, बताइए। टाइम अप। चलिए देखते हैं तो इसका राइट आंसर क्या है। टेबल और फॉर्मूला, टेबल पर जाना है, देन आपको फॉर्मूला पुट करना है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। टेबल में जाकर फॉर्मूला पुट करके आप कैलकुलेटिंग यूज कर सकते हैं एमएस वर्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो file transfer protocol, option number C इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। डब्ल्यू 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 के संस्थापक कौन है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो टिम बर्नर्स ली इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग गणना और तुलना के लिए किया जाता है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ALU का प्रयोग गणना और तुलना करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंफॉर्मेशन का कलेक्शन क्या कहलाता है?
टाइम अप। तो इंफॉर्मेशन का कलेक्शन जो है फाइल कहलाता है, ऑप्शन नंबर डी, फाइल में सारी इंफॉर्मेशन की कलेक्शन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से किस प्रोग्रामिंग भाषा से लिनक्स विंडोज को बनाया गया है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो सी और सी लैंग्वेज जो है उससे लिनक्स विंडोज को बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस यूनिट में डेटा के प्रेषण की गति को मापा जाता है? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिट प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। यूनिट जो होती है बिट प्रति सेकंड, इससे डेटा के प्रेषण को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से किस वर्ष विंडोज 8 को बनाया गया था? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो विंडोज 8 को 2012 में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। इनमें से किसने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किया? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो option number J S Kilby ने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसे कंप्यूटर का पितामह कहते हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चार्ल्स बेबेज इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से कौन इनपुट इकाई है? राइट आंसर क्या है बताइए। टाइम अप। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्कैनर, कीबोर्ड और माउस, ये सभी जो इनपुट इकाइयां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है जिसके माध्यम से इंटरनेट चला सकते हैं? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ब्राउजर, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। एक वेबसाइट के मुख्य पेज को क्या कहते हैं? चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो एक वेबसाइट के मुख्य पेज को होम पेज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Excel sheet, power point, word processing किस प्रकार के सॉफ्टवेयर हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक सुवाह निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है वो क्या कहलाता है?
टाइम अप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उसे आप लैपटॉप कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। असेंबली लैंग्वेज क्या कहलाएगी? टाइम अप। तो इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा option number low level programming language को असेंबली लैंग्वेज कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। एंड्रॉयड मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम किस कंपनी के द्वारा विकसित किया गया? टाइम अप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गूगल। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप किसकी बनी होती है? राइट आंसर क्या है बताइए। टाइम अप। तो इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा सिलिकॉन की बनी होती है कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन क्या होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गणना करना और प्रोसेसिंग करना। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये है आपका सरप्राइज क्वेश्चन। कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस तारीख को मनाते हैं? दोस्तों क्वेश्चंस आपने कितने अटेम्प्ट किए और आपका 30 में से क्या स्कोर रहा, अपने नाम के साथ जरूर अपना स्कोर शेयर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, इसके लिए आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह जरूर दबा लीजिएगा, जिससे आगे आने वाली क्लासेस भी आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।